के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, madhushravani कब है और ये कहाँ मनाया जाता है। ये भी hello everyone, welcome back to my channel kunj Official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, madhushravani कब है और ये कहाँ मनाया जाता है। ये बिहार और नेपाल के सटे, जी हाँ, मिथिलांचल में मनाया जाता है। और ये जो पर्व है वो जो है नव विवाहिता महिला जो है वो मनाती हैं। जी हाँ, जिनकी शादी 2022 के नवंबर में हुई है, नवंबर से लेके अब तक जिसकी शादी हुई है वही मनाएंगी। और इस बार दो मास के कारण ये पर्व जो है वो पूरे सवा महीने का हो गया है। जी हाँ, और इसकी जो शुरुआत होती है वो पंचमी तिथि से शुरू होती है और पंचमी जो है वो शुक्रवार, जी हाँ, 7 जुलाई को शुक्रवार है और इस दिन से ये पर्व का शुरुआत होगा। और इस दिन और उसके बाद टेमी का जो टाइम है, जी हाँ, दिन है, वो है आपको 19 अगस्त, जी हाँ, इस दिन समापन हो जाएगा। टेमी लास्ट होता है madhushravani का, तो इस दिन समापन हो जाएगा 2023 में जो है वो सवा महीने का। और इस और इसमें जो महिलाएं हैं, जो व्रती हैं, उनको बहुत बहुत नहीं, थोड़ा बहुत दिक्कत तो होगा ही, क्योंकि ये जो पर्व है वो अमूमन 15 दिन का होता था और लेकिन इस बार जो है 2 मास और अधिक मास के कारण, जी हाँ, सवा महीने का हो गया है। जी हाँ, टेमी का जो टाइम होता है, दिन होता है, वो तृतीया तिथि होता है और तृतीया तिथि जो है वो 19 अगस्त को पड़ने वाला है, तो इस दिन समापन हो जाएगा। और टेमी जो है वो विधकरी जो होती हैं वो दागती हैं, नहीं तो वो करते हैं madhushravani में। और टेमी का बहुत ज़्यादा ही मिथिलांचल में महत्व है, नियम से होता है ये पर्व। और लास्ट रोज़, जी हाँ, टेमी दागा जाता है और टेमी एक विधकरी डाल दा, दागती हैं, नहीं तो नवविवाहिता के जो हस्बैंड आते हैं वो जलाते हैं उनके पैर पे। और उसके बाद लास्ट यही एक नियम होता है जो कि मिथिला में होता है। और ये पर्व मिथिला में बहुत ही धूमधाम से और बहुत ही अच्छा लगता है, रौनक आ जाता है पूरे गांव में, जिस जिस गांव में ब्राह्मण है। और मैं इस पर्व को बहुत ही ही नज़दीक से देखी हूँ, महसूस भी की हूँ। नज़दीक से देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे आपको बहुत सारा ब्लॉग, जी हाँ, सीरीज़ में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप लोग देख सकते हो ये पर्व को। और इसमें जो है वो शिव जी की, शिव जी का, जी हाँ, शिव पार्वती का गाना गाया जाता है। शिव पार्वती का स्टोरी हर एक दिन 15 दिन जो एक होती है कथा कहने वाली, वो कथा कहती हैं, स्टोरी सुनाती हैं। इतना अच्छा वो लगता है कि मैं क्या बोलूँ। अगर आप नज़दीक से, अगर आप मिथिला के हैं तो आप जानते होंगे इस पर्व को, अगर नहीं हैं तो आजकल सोशल मीडिया पे बहुत सारा सीरीज है madhushravani का, वो आप लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि मिथिला का ये जो रिचुअल है, मिथिला का ये जो कल्चर है वो कितना अच्छा है। तो अगर आप, आप लोगों को हमारा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो, जी हाँ, madhushravani का पर्व अच्छा लगा हो, मैं अच्छे से बता पाई हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिएगा। और मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching.